हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा आपको यदि पशुओं में यदि Mastitis यानी थनैला रोग हो गया है, यदि आपके पशु में यदि teat infection हो गया है या किसी भी प्रकार का यदि थनों से संबंधित डिजीज हो गई है, तो उसके अंतर्गत जो Intramammary infusion जो ऑइंटमेंट यूज में ली जाती हैं वो किस विधि से उस थन के अंतर्गत चढ़ाई जाती हैं, इसके बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा। यदि अभी आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, आज जो दिखाऊंगा मैं उस गाय की क्या कि Mastitis है। Mastitis होने के बाद में यदि हम इंट्रामेमेरी जिस प्रकार से ये ट्यूब यूज में ली जाती है, जिस प्रकार से मैं आज यूज में लूँगा, जिस प्रकार से Pendistrin-SH जो जाइडस की आती है Pendistrin-SH, ये क्या है कि इस पशु को किस विधि से ये चढ़ाई जाती है उसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। और उसी प्रकार दूसरी और आती हैं जो इन्फ्यूज़न आती हैं वो इस की आती हैं, इस तरह से आती हैं, उसको भी लगाने की यही विधि है। वो Mastitis देखा जाता है कि कौन सा इस प्रकार का थनैला रोग है, क्लिनिकल है, सब क्लिनिकल है, या आपके पशु में एक्यूट है या क्रोनिक स्टेज है, यानी Mastitis किस प्रकार का है उसके रूप को देखते हुए उसी के अनुरूप उस एंटीबायोटिक जो ऑइंटमेंट या इन्फ्यूज़न आती हैं उनको चढ़ाया जाता है। अब Mastitis कितने प्रकार का होता है, Mastitis जो बैक्टीरियल डिजीज़ है इसके अंतर्गत क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, इसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। और वैसे भी मैं आपको एक लेटेस्ट और वीडियो बना के बताऊंगा कि जो यदि थनैला रोग हो जाए तो उसमें पशु का किस तरह से आपको ट्रीट करना चाहिए, कौन-कौन से ऐसे इंजेक्शन लगाने चाहिए, वो भी आपको जल्दी वीडियो मिल जाएगी। इसलिए आप Mastitis के अंतर्गत यदि आप जो ऑइंटमेंट ये यूज़ में लेते हैं तो किस विधि से लेनी चाहिए ये भी आपको बताया जाएगा। और जितने भी प्रकार के जो गाय हो या भैंस हो या भेड़ बकरी हो, सभी में लगाने की एक ही विधि है पर टीट में जो ये ऑइंटमेंट आती हैं। अब ये एक और बताना चाहता हूँ कि जब ये आप यूज़ में लेते हैं इंट्रामेमेरी, ये लगाने के बाद में आप 48 घंटे तक उस पशु का दूध उपयोग में न लें उस थन का। यदि अन्यथा यदि आप थन में दूसरे थन में यदि नहीं यूज़ में ले रहे हैं तो उसका उपयोग में ले सकते हैं, लेकिन जिस थन के अंतर्गत आप ये उपयोग में ले रहे हैं उस थन का 48 घंटे तक उस दूध को उपयोग में न लें। और वैसे भी इंट्रामेमेरी जो इन्फ्यूज़न आती है वो कंटिन्यूटी यदि आप ऐसे 24-24 घंटे के अंतर्गत भी लगा सकते हैं। जिस प्रकार से Pendistrin-SH आती है, ये यदि आपके पशुओं पशुओं को नॉर्मल यदि Mastitis है या एक्यूट स्टेज में Mastitis हुआ है या teat infection है या Udder infection है तो आप यूज में ले सकते हैं। जिस टीट के अंतर्गत इन्फेक्शन हुआ है उस चीज़ में आपको ये उपयोग में ले सकते हैं। लगातार आप एक थन के अंतर्गत 4 दिन यूज में ले सकते हैं। और वैसे भी आजकल Intramammary infusion आती है, जैसे Mastiok है, जिस प्रकार से Uddrsafe है, ये आप अपने पशु में एक बार लगाने के बाद में आप 48 घंटे या 72 घंटे बाद में ही आपको ये रिपीट करनी होती है जो ये Intramammary infusion आती हैं। लेकिन इनका भी एक बात शेड्यूल होता है कि कौन सी कम जो कौन सी जो Antibiotics जो मिले हुए होते हैं इसके अंतर्गत कितना टाइम चाहिए, वो आपको उसकी पूरी डिटेल आपको जो Intramammary infusion होती है उस पर लिखा हुआ होता है कि आपको कितनी सिंगल डोज है, सिंगल डोज का मतलब बहत्तर घंटे तक रहती है, या आप अपने पशु को लगातार लगा सकते हैं। इसलिए ध्यानपूर्वक Intramammary infusion का उपयोग में लें, ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें। और जब भी यदि आप इंट्रामेमरी उपयोग में लेते हैं तो उस पशु का थन से दूध कंप्लीट निकाल लेना चाहिए। जितना भी दूध होता है उसका कंप्लीट दूध निकाल करके उसके बाद में ही जो ये इंट्रामेमरी जो ऑइंटमेंट आती है उनका उपयोग में लेना चाहिए। ये एक बात आप ज़रूर ध्यान रखें। जितनी भी इंट्रामेमरी ये ऑइंटमेंट आती हैं इनको आप दूध कंप्लीट रहना चाहिए थन से, थन के अंतर्गत बिल्कुल दूध नहीं रहना चाहिए। जिस प्रकार से ये कई कई ऐसे थन जैसे Mastitis होते हैं जिनमें से कोई बिल्कुल भी दूध नहीं निकलता है, दूध के स्थान पर वहाँ पर पानी निकलता है या पानी भरा रहता है, या आपके पशु जैसे Fibrosis कैटेगरी में चला गया है उसमें भी यदि आप ये जो आप इंट्रामेमरी जो ऑइंटमेंट यूज़ में लेना चाहते हैं तो आप उस टीट को अच्छी तरह से दबा के देखना चाहिए कि उसके अंदर का सूजन कैसी है, नॉर्मल सूजन है या क्रोनिक स्टेज में है, दर्द कर रही है या दर्द नहीं कर रही है। यदि आपके पशु को Fibrosis कैटेगरी में चला गया है तो इन ऑइंटमेंट का कोई उपयोग नहीं है। Fibrosis का मतलब है कि यदि आपके पशु का टीट है वो एकदम हार्ड हो गया है, बिल्कुल भी दब नहीं रहा है, यदि आप उसमें यदि इंट्रामेमरी यूज़ में ले रहे हैं तो वो बहुत हार्ड तरीके से चढ़ने में दिक्कत आ रही है, तो उसके अंतर्गत इसका कोई रोल नहीं है। ये बात भी आप ज़रूर ध्यान रखना इस चीज़ का। अब कैसे चढ़ाई जाती है वह मेरी वीडियो में देख सकते हैं। किस तरह से आपको ये जो इंट्रामेमरी जो नीडल आती हैं इसको आपको चढ़ाना है। इसको आपको थन को पकड़ते हुए, टीट को पकड़ते हुए क्लॉकवाइज घुमाते हुए, आपको घुमाते हुए चढ़ाना, क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज घुमाते हुए आपको जो Intramammary infusion की जो नीडल आती है प्लास्टिक की बनी हुई, वो आपको इस तरह से चढ़ानी है। फिर जो इंट्रामेमरी जो ऑइंटमेंट आती हैं, जो इन्फ्यूजन आती हैं, उसको आप आराम से उससे जो केप होती है उसके अंतर्गत आप आराम से उसे फिट कर सकते हैं घुमा के हुए। और फिर उसको घुमा करके फिट करने के बाद में आपको आराम से उसके अंतर्गत क्या है कि जो ऑइंटमेंट है ये आप पूरे का पूरा चढ़ा सकते हैं। ये क्या जो Mastitis था ये एक्यूट स्टेज का Mastitis था, इसके ब्याने के उपरांत दूसरे दिन ये थनैला रोग बन गया था। इस टीट के अंतर्गत बिल्कुल भी दूध नहीं आ रहा था इसके अंतर्गत, और अब इसके अंतर्गत जो ये ऑइंटमेंट है ये किस तरह से चढ़ाई जाती है, इसको नीचे से आपको अच्छी तरह से दबाना है। नीचे से आपको जो एक प्लास्टिक की नली जो इन इंजेक्शन के तौर पर होता है, ये टीट में लगाने के बाद में इसको आप नीचे से अच्छी तरह से दबाते हुए आप क्या है कि इसको कंप्लीट पूरा चढ़ाना है। अब चढ़ाते कैसे रहना है, धीरे धीरे चढ़ाते हुए नीचे से दबाते हुए आपको और थन जो नीडल है प्लास्टिक की उसको नीचे खींचना है, धीरे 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 नीचे खींचते हुए आपको उसको कंप्लीट पूरा जो इसके अंतर्गत ऑइंटमेंट होती है, जो क्रीम होती है इसकी, वो पूरी चढ़ा देनी है। जिस प्रकार से इसके अंतर्गत Pendistrin-SH का प्रयोग किया गया था, इसी प्रकार से आप कोई सी भी आप कोई भी ऑइंटमेंट जो Intramammary infusion आती है वो इसी विधि से आप चढ़ाई जाती हैं। इस विधि से आप कोई भी ऑइंटमेंट इंट्रामेमरी या इन्फ्यूजन आप चढ़ा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और इस तरह के Mastitis में आपको चढ़ाने के बाद में अब जो ये थनैला रोग बना था, ये क्रोनिक स्टेज में नहीं था, बट इसमें दूध नहीं आ रहा था बिल्कुल भी, इसके अंतर्गत पानी आ रहा था, तो इसके लिए इन्फेक्शन था इस टीट में, ओनली इस टीट में इन्फेक्शन था। अब इसको निकालते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए, यानी उल्टी दिशा में घुमाते हुए आपको इसको जो इंट्रामेमरी जो ये नीडल आती है इसको बाहर निकालना है या इन्फ्यूजन को बाहर निकालना है। इस तरह से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। इस विधि से आप जो Intramammary ऑइंटमेंट है इसको आप उपयोग में ले सकते हैं Mastitis केस के अंतर्गत। कैसा भी Mastitis हो, जो मैंने पहले बताया कि किस विधि से आपको ये लगाना है, आपको अच्छी तरह से बता दिया कि Intramammary जो ऑइंटमेंट आती है वो कैसे चढ़ाई जाती हैं।
यदि आपको इस तरह की यदि वीडियो अच्छी लग रही है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें और मेरी वीडियो को आप लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे ही लाता रहूँगा। यदि अभी आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जो नीचे लाल वाला बटन आपको दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको भी दबा लें, क्योंकि उसका कोई पैसा आपको लगने वाला नहीं है, बट आपको अच्छा ही नॉलेज मिलेगा। तो इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।